पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार इजाफा होने से लोगों की परेशानी बढ़ती जा रही है। सोमवार को पेट्रोल की कीमत में तैंतीस दश चौंतीस पैसे और डीजल की कीमत में पच्चीस दश सत्ताईस पैसे की वृद्धि हुई। इसके साथ ही दिल्ली में पेट्रोल छिहत्तर दशमलव पाँच सात रुपये प्रति लीटर और डीजल सड़सठ दशमलव आठ दो रुपये प्रति लीटर की रिकॉर्ड ऊंचाई पर पहुंच गया। वहीं मुंबई में पेट्रोल अब तक के सबसे ऊंचे स्तर पर पहुंच गया है। यहां पहली बार पेट्रोल ने चौरासी का आंकड़ा छुआ है। रविवार को ही दिल्ली में पेट्रोल की कीमतों ने सितंबर 2013 के रिकॉर्ड स्तर को पार कर लिया था। डीजल तो काफी पहले ही सारे रिकॉर्ड तोड़ चुका है। देश में पेट्रोल मुंबई में सबसे महंगा है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के मुताबिक सोमवार को दिल्ली में पेट्रोल छिहत्तर दशमलव पाँच सात रुपये प्रति लीटर और डीजल सड़सठ दशमलव आठ दो रुपये प्रति लीटर बेचा जाएगा। कोलकाता में पेट्रोल उनासी दशमलव दो चार रुपये लीटर, मुंबई में चौरासी दशमलव चार शून्य रुपये प्रति लीटर और चेन्नई में उनासी दशमलव चार सात रुपये प्रति लीटर बिक रहा है। सार्वजनिक पेट्रोलियम कंपनियों ने अंतर्राष्ट्रीय बाजार में तेल की कीमतों में चार हफ्ते से जारी तेजी का बोझ ग्राहकों पर डालने का फैसला किया है। हालांकि कर्नाटक चुनाव से पहले पेट्रोल डीजल की कीमतों में लगातार तीन हफ्ते तक कोई बदलाव नहीं किया गया था। ये दरें स्थानीय बिक्री कर या वैट के हिसाब से राज्यवार अलग अलग होती हैं। दिल्ली में दाम सभी महानगरों और अधिकतर राज्य की राजधानियों की तुलना में सबसे कम है। आज की वृद्धि के बाद दिल्ली में पेट्रोल और डीजल के दाम अब तक के उच्चतम स्तर पर पहुंच गए हैं। इससे पहले पेट्रोल 14 सितंबर 2013 को छिहत्तर दशमलव शून्य छह रुपये प्रति लीटर के उच्चतम स्तर पर पहुंचा था। सार्वजनिक तेल कंपनियों ने कर्नाटक में चुनावी प्रक्रिया के दौरान 19 दिन की रोक के बाद 14 मई को पेट्रोल और डीजल की कीमतों में रोजाना वृद्धि की प्रक्रिया को बहाल किया है। इसके बाद से इनकी कीमत में लगातार आठवें दिन बढ़ोतरी हुई है।